हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर आपको आने वाले दिनों में एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। स्टॉक एक ऐसे लेवल पर खड़ा है जहां से अगर स्टॉक ऊपर जाता भी है तो भी आपको एक बड़ा मूव देखने को मिलेगा और अगर स्टॉक नीचे आता है तो भी आपको एक बड़ा मूव देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं स्टॉक की। स्टॉक का नाम है BHARTIARTL और आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो सबसे पहले हम लोग रीजन को फाइंड आउट करते हैं एंड उसके बाद ये देखते हैं कि कौन से लेवल पर हमें बाई करना चाहिए या अगर स्टॉक अगर नीचे जा रहा है तो कौन से लेवल पर हम लोग सेल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक सिंपली एक हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ कर देता हूँ और यहाँ पर जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो आप देख सकते हैं जो 850 का जो लेवल है ये काइंड ऑफ एक support का लेवल है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जब प्राइस इसके नीचे थी तो सेम लेवल एक Resistance की तरह एक्ट कर रहा था एंड यहाँ से हमें एक फॉल डाउन देखने को मिला था। ब्रेकआउट हमें यहाँ पर देखने को मिला एंड अभी जो स्टॉक का जो प्राइस है वो सेम लेवल पर है। That means कि यहाँ पर रीटेस्ट हो रहा है। So this is called breakout and retest. और यहाँ से जो प्राइस है यहाँ से ऊपर भी जा सकता है और डाउन साइड भी जा सकता है। तो हम लोग क्या करेंगे, कभी भी कोई डायरेक्शन को प्रेडिक्ट करने की कोशिश नहीं करेंगे। जिधर प्राइस जाएगा उधर ही हम लोग ट्रेड लेंगे। मतलब अगर प्राइस अगर ऊपर जाएगा तो हम लोग बाई करेंगे और अगर प्राइस नीचे जाएगा तो हम लोग सेल करेंगे। याद रखिएगा जो BHARTIARTL का जो स्टॉक है वो एफ एन ओ में है। एफ एन ओ का मतलब क्या होता है कि आप स्टॉक को पोजिशनली बाई भी कर सकते हैं और सेल भी कर सकते हैं। अगर कोई स्टॉक सिर्फ और सिर्फ कैश सेगमेंट में है तो आप उसे पोजिशनली बाई कर सकते हैं। अगर आपको सेल करना है तो सिर्फ और सिर्फ आप इंट्राडे में सेल कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस लेवल की। तो देखिए स्टॉक जैसा कि मैंने आपको बताया 850 का एक support है। अब यहाँ पर एक थोड़ा सा कंसेप्ट मैं आपको बता देता हूँ कि अगर करेंट मार्केट प्राइस किसी भी लेवल से अगर ऊपर रहता है और यहाँ पर लेवल क्या है अराउंड 850, तो वो जो लेवल होता है वो support की तरह एक्ट करता है। और अगर करेंट मार्केट प्राइस किसी भी लेवल से अगर नीचे है तो सेम लेवल एक Resistance की तरह एक्ट करता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस यहाँ पर एक Resistance की तरह एक्ट कर रहा था, मतलब ये जो लाइन था वो एक Resistance की तरह एक्ट कर रहा था। अब बात करते हैं यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, कौन से लेवल पर बाई करना चाहिए, क्या स्टॉप लॉसेज होंगे और क्या पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। सी अगर यहाँ पर अगर मुझे बाई करना है देन हम लोग बाई करेंगे इस वाले लेवल के ऊपर, क्योंकि सेलिंग यहीं से आई है। तो हम लोग इसे बाई करने जा रहे हैं 875 के ऊपर और जो हमारा स्टॉप लॉस होगा वो होगा 850 का। जैसे ही कोई भी कैंडल अगर इसके नीचे अगर क्लोज कर देगी तो हम लोग अपनी पोजीशन को एग्जिट कर देंगे। अब बात करते हैं टारगेट की। तो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 890 का एंड उसके बाद स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई की तरफ निकल जाएगा। मतलब अप साइड में हमारे पास काफ़ी अच्छी पॉसिबिलिटी है। अब बात करते हैं डाउन साइड की। अगर मुझे सेल करना है तो मैं वेट करूंगा इस support का ब्रेक होने का। जैसे ही ब्रेक होगा तब मैं इसे सेल करने जा रहा हूं और हम लोग इसे सेल करने जा रहे हैं 840 के नीचे, मतलब ये जो लो है इसका ब्रेक होना चाहिए, देन हम लोग उसके नीचे सेल करेंगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो लाइन है जब प्राइस इसके नीचे आ जाएगी तो सेम लेवल एक Resistance की तरह एक्ट करने लगेगा, तो ये हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा। दैट मीन्स कि अगर कोई भी कैंडल अगर इसके ऊपर क्लोज कर देगी तो हम लोग अपनी पोजीशन को एग्जिट कर देंगे। अब बात करते हैं टारगेट की। तो 840 के नीचे हम लोग सेल करने जा रहे हैं। फर्स्ट टारगेट है हमारे पास 820 का, सेकंड टारगेट है 795 का, एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 765 का। तो यहाँ पर जो मैंने स्टॉप लॉसेज और टारगेट को जो बताया है वो on the basis of previous swing high और प्रीवियस स्विंग लो के बेसिस पर बताया है। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.